Good morning students, Jeet IAS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। एक्चुअली में जो LT का एग्ज़ाम मार्च में होना है, मुझे लगता है कि आफ्टर 1 वीक इसका फॉर्म भी आ जाएगा। तो उसमें LT SST की एक डेमोन्स्ट्रेशन क्लास इंडियन history की, वो मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक क्लास और स्ट्रेटजी आपके साथ पहले भी डिस्कस कर दी गई है। कानपाल जी की एक क्लास भी गई थी, तो काफ़ी स्टूडेंट्स की क्वेरीज आ रही हैं कि सर उसके सिलेबस को डिस्कस कर दीजिए। <clears throat> Actually में सिलेबस में मैं बताना चाहूँगा आपको 100 मार्क्स का आपका पेपर होगा, उसमें 30 मार्क्स का चाइल्ड साइकोलॉजी है, उसके एक्सपर्ट अलग होंगे और 4 सब्जेक्ट ह्यूमैनिटीज़ वाले हैं, इंडियन history, पोल साइंस जो मुझे लेने हैं, और economics और geography, इसे जीवन सर लेंगे। 25 अक्टूबर को आपको क्लास शुरू होगी, 5 to 7 दो क्लास चलेंगी आपकी, 1-1 आवर की क्लास आपकी लाइव होंगी। लाइव के साथ साथ रिकॉर्डिंग भी मिलेगी आपको, क्लास की PDF मिलेगी और टेस्ट सीरीज। तो देखिए इसमें इंडियन history है, <clears throat> वर्ल्ड history लेक्चरर में आती है, LT में नहीं है। तो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट सा टॉपिक जहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो आज अकबर के रिवेन्यू सिस्टम को लेकर चलते हैं, यानी अकबर की <clears throat> भू राजस्व व्यवस्था। अकबर की भू राजस्व व्यवस्था स्टूडेंट्स देखिए, अकबर की जो भू राजस्व व्यवस्था है, अकबर की भू राजस्व व्यवस्था, राजस्व व्यवस्था देखिए, हम कहते हैं कि अकबर महान था, महान महान था, नो डाउट <clears throat> Akbar महान था। तो अकबर की महानता के कारण ये थे कि उसने बहुत से काम किए। देखिए अगर प्रशासनिक सुधारों की बात करते हैं तो उसने मनसबदारी व्यवस्था लागू की, उसने संगीत के क्षेत्र में भी काम किया है, तानसेन उसके दरबार में रहता था, है ना, चित्रकला के क्षेत्र में भी काम किया है। इसके साथ साथ उसने अखिल भारत का निर्माण किया है, उसने आर्किटेक्चर स्थापत्य कला के क्षेत्र में भी काम किया है और भू राजस्व जो व्यवस्था थी इसमें भी काम किया है। उसने विद्वानों को भी संरक्षण दिया है। तो इसलिए अकबर महान था। तो अकबर की जो महानता है उसमें अकबर की भू राजस्व संबंधी सुधारों का भी योगदान है, सुधारों का भी योगदान है, योगदान। लेकिन यहाँ पर देखिए, ये जो अकबर की भू राजस्व व्यवस्था है इसे मौलिक नहीं कह सकते, मौलिक मौलिक नहीं कह सकते, नहीं कह सकते। एक्चुअली में मौलिक मौलिक का मतलब यह है कि ये पूर्ण रूप से 100% अकबर का कॉन्सेप्ट नहीं था, <coughs> <clears throat> बल्कि जो शेरशाह सूरी था, सूरी के जो भूराजस्व सुधार थे या जिसकी भूराजस्व व्यवस्था थी, व्यवस्था, इस व्यवस्था का ये सुधरा हुआ रूप था, ये सुधरा हुआ रूप था, रूप था। तो देखिए अकबर ने क्या किया है, अकबर ने <clears throat> 1563 में, अकबर ने 1563 में एतमद खां, ये इसका फाइनेंस मिनिस्टर था, यानी वित्त मंत्री था, वित्त मंत्री। इसके द्वारा जो खालसा भूमि है, खालसा भूमि, खालसा जो भूमि है, भूमि को जागीर भूमि से अलग किया गया, जागीर भूमि से अलग किया गया, पृथक किया गया, पृथक किया। स्टूडेंट्स इसका मतलब समझिए, ये जो खालसा भूमि होती है, खालसा भूमि का मतलब सरकारी भूमि होती है। सरकारी भूमि से तात्पर्य है जहां से गवर्नमेंट को यानी बादशाह को टैक्स आता है। जागीर भूमि, <clears throat> जागीर भूमि ये सरकारी भूमि से अलग होती है कि भाई किसी अधिकारी को आदि को जागीर दे दी गई तो कल तक यही नहीं पता लगता था कि खालसा भूमि का कौन कौन सा हिस्सा जागीर भूमि में है। तो यहाँ पर जागीर भूमि का क्षेत्र भी घटाया गया था, क्षेत्र भी घटाया गया, घटाया गया, तभी तो राज्य की आय बढ़ेगी। इसके बाद बादशाह ने क्या किया, भूमि मापन के लिए अब यहाँ पर भूमि मापन का कार्य किया गया, मापन किया गया, किया गया। लेकिन कुछ क्षेत्र ऐसे थे जहाँ भूमि की माप नहीं की गई थी, जिनमें बेसिकली पर्वतीय क्षेत्र यहाँ माप नहीं की गई। इसके साथ साथ जो राजपूत राज्य थी, राजपूत राज्य यानी जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी, ठीक। इसके साथ साथ पंजाब, इसके साथ साथ बंगाल, बिहार है, बिहार और मुल्तान। तो स्टूडेंट्स ये क्षेत्र ऐसे थे, यहाँ पर भूमि की माप नहीं की गई, लेकिन इसके अलावा जो क्षेत्र था वहाँ भूमि का मापन, भूमि का जो मापन था, मापन ये गजे सिकंदरी से किया गया, गजे सिकंदरी से किया गया, गजे सिकंदरी से किया गया। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ देखना है, ये जो गजे सिकंदरी है, ये जो जरीब होती थी इसमें रस्सी से मापन किया जाता था, रस्सी से भूमि मापी जाती थी, भूमि मापी जाती थी, मापी जाती थी। लेकिन स्टूडेंट्स जब रस्सी से भूमि का मापन होता है तो इसमें एक ड्रॉबैक होता है, और वो ड्रॉबैक ये होता है <clears throat> कि रस्सी से प्रॉपर मेजरमेंट नहीं किया जा सकता, क्योंकि रस्सी क्या होती है, रस्सी ये घट बढ़ जाती है, घट घट बढ़ जाती है। अब आपने एक चीज़ देखी होगी कि अप्रैल मई का जो महीना होता है उसमें लू चलती है, इन्वायरमेंट में मॉइस्चर नहीं होती, तो ऐसे में रस्सी फ्लेक्सिबल होने के कारण बढ़ जाती है। अगर हम <clears throat> बरसात की बात करें तो उसमें मॉइस्चर होती है और रस्सी थोड़ी सी सिकड़ जाती है, तो प्रॉपर मेजरमेंट नहीं होता। तो <clears throat> जो रस्सी के स्थान पर क्या किया गया, जो बांस की कमचियाँ थी, <clears throat> बांस की कमचियों को मैं समझाऊंगा क्या होता है। कमचियों को लोहे की कड़ियों से जोड़कर, लोहे की कड़ियों से जोड़कर, कड़ियों से जोड़कर यहाँ जरीब बनाई गई थी, जरीब बनाई गई, जरीब बनाई गई। जैसे गन्ने का छिलका उतारते हैं तो बांस का एक ऐसा छिलका, फिर ऐसे लोहे की कड़ी, इस तरीके से क्या हुआ, <coughs> ये जरीब बनाई गई थी। तो इससे प्रॉपर मेजरमेंट होता था। फिर इसके बाद बादशाह ने जो खालसा भूमि थी, खालसा भूमि, बच्चों खालसा भूमि यानी सरकारी भूमि, ये वो भूमि है जहां से गवर्नमेंट को रिवेन्यू जनरेट होता है, टैक्स आता है। खालसा भूमि पर 182 करोड़ी नियुक्त किए, करोड़ी नियुक्त किए थे, करोड़ी नियुक्त किए। अब इसका मतलब क्या होता है, आप इमेजिन कर सकते हैं। आप ये मानिए कि ये जो हमारा भारत है, मान लीजिए ये जो क्षेत्र है ये खालसा भूमि है, तो बादशाह ने क्या किया, इसे इस तरीके से 182 हिस्सों में बांट लिया और <clears throat> एक हिस्से पर जिस अधिकारी को नियुक्त किया गया उसे करोड़ी नाम दिया। एक्चुअली में उसे करोड़ी नाम इसलिए दिया गया क्योंकि इस क्षेत्र से <clears throat> 1 करोड़ टंका कर आता था। 182 करोड़ी नियुक्त किए। <clears throat> इसे करोड़ी का मतलब होता है यानी उसे एक इतना क्षेत्र दिया गया जहां से 1 करोड़ टंका टैक्स आता था गवर्नमेंट को। 1 करोड़ टंका टैक्स आता है एक क्षेत्र से, तो वहां पर जिस अधिकारी को नियुक्त किया गया उसे करोड़ी नाम दिया गया। वो इसलिए चूंकि 1 करोड़ टंका टैक्स आता है, तो 182 करोड़ी नियुक्त किए गए थे। अब ये जो करोड़ी यहाँ पर नियुक्त किया गया है, करोड़ी का कार्य क्या है? अपने क्षेत्र की सीमाएं निर्धारित करना, अपने क्षेत्र की जो सीमा है, सीमा को निर्धारित करना है, निर्धारित करना है। यहाँ से टैक्स कलेक्ट करना है, टैक्स वसूलना है, वसूलना। वैसे इसकी सहायता के लिए कुछ और भी अधिकारी होते थे। कर वसूल करना है, यहाँ करों का विवरण रखना है, करों का विवरण यानी डिटेल विवरण रखना है, रखना आदि था। तो देखिए 1580 तक अकबर के पास पर्याप्त डाटा इकट्ठे हो जाएंगे। यही रीजन है कि 1580 में अकबर आईनी देहशाला व्यवस्था लागू करेगा, जिसे हम टोडरमल सेटलमेंट या टोडरमल बंदोबस्त भी कहते हैं। तो यहां तक आपने सिर्फ इतना देखा है। अब बादशाह ने क्या किया, बादशाह ने उत्पादन के आधार पर, उत्पादन के आधार पर यहाँ भूमि को चार भागों में बांटा है, भूमि को चार भागों में बांटा है, चार भागों में बांटा है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर एक चीज बताना चाहूंगा, इससे थोड़ा सा हटके हो, कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। अबुल फजल ने अकबर की तुलना आग, हवा, पानी और मिट्टी से की थी। अकबर अबुल फजल ने, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें मेरा ऑप्शनल रहा है तो वहां भी बताना चाहूंगा। आग की तुलना योद्धा से होती है, हवा की तुलना व्यापारी से होती है, पानी की तुलना विद्वानों से होती है और मिट्टी की तुलना किसानों से होती है। यानी अकबर ने चारों को प्रोटेक्ट किया था। चलो चार भागों में बांटा गया। इनमें चार भागों में एक है पोलज, दूसरी है प्रति, तीसरी है चाचर और पांचवी है बंजर। अब स्टूडेंट्स देखिए, यहां पर आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि अकबर के समय की सर्वाधिक फर्टाइल लैंड कौन सी थी, तो पोलज है। पोलज का मतलब होता है यहां पर 1 year 1 year year 2 crop 2 crop, यानी एक साल में दो फसलें होती थी। यहाँ 1 ईयर 1 क्रॉप, यानी एक साल में एक फसल। परती का मतलब होता है एक फसल हो और भूमि को खाली छोड़ देना। ठीक, देखिए चाचर के लिए 3 या 4 वर्षों में एक फसल होती थी, एक क्रॉप होती थी। अगर हम बंजर की बात करते हैं तो 4 से 5 फसलों में यहाँ एक क्रॉप ये उत्पादन होता था। तो बादशाह ने यहाँ पर टैक्स कलेक्ट करने के लिए जो तरीके अपनाए हैं वो दो तरीके अपनाए हैं। देखिए इनके लिए अलग तरीका है और इनके लिए अलग। बादशाह का मानना है कि इन गरीबों के यहाँ 4 या 5 वर्षों में एक बार फसल का उत्पादन होता है, यदि उसका 1/3 टैक्स के रूप में हम ले लें तो इनके पास क्या बचेगा। तो बादशाह ने सबसे पहले देखिए इनको, देखिए इनके लिए क्या किया बादशाह ने, समान आकार के यहाँ पर 3 प्लाट चुने हैं, तीन प्लाट चुने हैं, ये समान आकार के हैं और तीन प्लाट हैं, ये ध्यान रखना, समान आकार के तीन प्लाट चुने हैं इस तरीके से। इसमें एक उत्तम किस्म का था, उत्तम, एक मध्यम किस्म का था, मध्यम, और एक तीसरा जो था वो निम्न किस्म या निम्न उत्पादन का था। तो बादशाह क्या कर रहा है, यहाँ से जो प्रोडक्शन होता है, प्रोडक्शन, इस प्रोडक्शन का एवरेज निकालता है, एवरेज निकालता है और इसका 1/3 टैक्स के रूप में लेता था। सपोज that यहाँ पर 20 क्विंटल प्रोडक्शन हो रहा है, यहाँ 18 हो रहा है और यहाँ 16, तो इनका वो एवरेज निकालेगा, यानी 20 प्लस 18 प्लस 16 अपॉन 3, तो इनका प्रोडक्शन कितना होगा, ये 54 अपॉन 3 यानी 18 क्विंटल। तो 18 क्विंटल एवरेज आया और इस एवरेज का क्या करेगा वो 1/3 टैक्स लेगा, तो इसका टैक्स कितना आता है, 6। इस तरीके से टैक्स लेता था। यहाँ पर जो टैक्स दिया जाता है, देखिए <clears throat> जो टैक्स दिया जाएगा, टैक्स आप नकद भी दे सकते हैं, टैक्स आप नकद यानी कैश एंड यील्ड यानी उपज, दोनों रूप में दिया जा सकता था, लेकिन कैश यानी नकद को प्राथमिकता दी जाती थी, नकद को प्राथमिकता दी जाती थी। अब स्टूडेंट्स देखिए, <clears throat> कई बार हम देखते हैं कि गवर्नमेंट की पॉलिसी इस तरीके की होनी चाहिए। गवर्नमेंट यदि टैक्स लेती है तो टैक्स देने लायक भी तो बनाना चाहिए। तो अकबर इस बात को जानता है, तो अकबर ने का रिवेन्यू सिस्टम इसलिए अच्छा है <clears throat> क्योंकि वो किसानों के फेवर में भी है और गवर्नमेंट के फेवर में भी। तो <clears throat> यहाँ पर बादशाह कहता है, बादशाह ने यहाँ पर क्या किया है, जो चाचर और बंजर थी, चाचर और बंजर किस्म की भूमि थी, बंजर जो भूमि थी, इनके लिए बादशाह ने एक यहाँ पर एक प्रस्ताव रखा है, यदि तुम प्रत्येक वर्ष खेती करते हो, प्रत्येक वर्ष खेती करते हो, खेती करते हो, प्रत्येक वर्ष खेती करते हो, तो ऐसे में राज्य अपने हिस्से का, राज्य अपने हिस्से का पहले वर्ष राज्य अपने हिस्से का 40% लेगा।
दूसरे वर्ष राज्य अपने हिस्से का 60% और तीसरे वर्ष राज्य अपने हिस्से का 80% और चौथे वर्ष राज्य अपना पूरा 100% लेगा। अब स्टूडेंट्स इस पॉइंट को देख लीजिए। यहां पर बादशाह कहता है जो सेकंड क्लास की भूमि है, चचर और बंजर, इन किसानों से कहता है कि यदि तुम अपनी भूमि को फर्टाइल बनाएं और उस पर प्रत्येक वर्ष खेती करें तो हम अपने हिस्से का, जो हमारा हिस्सा कितना बनता है 1/3, तो हम अपने हिस्से का पहले साल 40%, टोटल का 40% नहीं, अपने हिस्से का 40%, दूसरे वर्ष अपने हिस्से का 60, फिर 80 और फिर अपना चौथे साल पूरा हिस्सा लेंगे। तो अब देखिए ये पॉलिसी इतनी अच्छी है। तो अब क्या होगा, किसानों को लगेगा <coughs> कि राज्य टैक्स में बहुत ज़्यादा छूट दे रहा है, किसानों को लगेगा कि राज्य टैक्स में बहुत ज़्यादा छूट दे रहा है, तो किसान प्रत्येक वर्ष अपनी भूमि पर खेती करने का प्रयास करेंगे। तो इससे किसानों को ये लाभ है, किसानों को ये लाभ है कि किसानों को कम टैक्स देना हो रहा है। अब आप सोचेंगे कि यहाँ पर टैक्स में छूट दी जा रही है, राज्य का नुकसान है, लेकिन बिल्कुल भी राज्य का नुकसान नहीं है, क्योंकि राज्य को तो चौथे वर्ष टैक्स मिलना था ना, लेकिन इन वर्षों में भी राज्य को कुछ ना कुछ तो मिला। तो देखिए ये दोनों के लिए क्या थी, दोनों के फेवर में थी। अब बादशाह क्या करता है, देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर टैक्स नगद और उपज दोनों रूपों में लिया जाता था। यदि अकाल की स्थिति होती थी, अकाल आदि में जो टैक्स था ये माफ कर दिया जाता था, माफ हो जाता था, माफ हो जाता था। अब देखिए यहाँ पर जो बेसिकली टैक्स कलेक्ट किया जाता है उसके लिए एक जब्ती प्रणाली है, जब्ती प्रणाली, एक जब्ती प्रणाली प्रयोग की जाती थी। इसके साथ साथ एक गल्ला बक्सी जिसे हम बटाई प्रणाली कहते हैं, एक बटाई प्रणाली होती थी, बटाई प्रणाली, और एक कनकूत प्रणाली थी, कनकूत प्रणाली। अब तीनों प्रणालियों में क्या अंतर है? ये जब्ती प्रणाली <clears throat> जैसे दिल्ली सल्तनत में आपने देखा होगा कि अलाउद्दीन खिलजी ने पहली बार भूमि की माप कराई थी, 3600 वर्ग गज यानी 3600 स्क्वायर यार्ड का एक बीघा बनाया था। तो <clears throat> Akbar ने भी 3600 वर्ग गज का एक बीघा बनाया है। तो उसने क्या किया, अलाउद्दीन खिलजी ने पहली बार माप के आधार पर कर लिया था, जिसे मसाहत प्रणाली कहते हैं। तो ऐसे ही अकबर ने क्या किया, इस जब्ती प्रणाली में क्या होता है, यहां पर भूमि का मापन किया गया, भूमि का मापन किया गया मापन किया गया, मापन किया गया और इसके बाद 1/3 टैक्स यहाँ पर लिया गया है, लिया गया। कनकूत प्रणाली में क्या होता है, देखिए भूमि की माप की गई, ठीक, जो उपज वाली भूमि है जिसपे खेती की जा रही और उसका 1/3 टैक्स के रूप में लिया गया। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर भूमि का तो मापन होता है, भूमि का मापन हुआ, मापन, और यहाँ उपज कितनी होगी, उपज का अनुमान लगा लिया गया, अनुमान लगा लिया गया और अनुमान के आधार पर कर लिया गया, आधार पर यहाँ कर लिया गया। बच्चों ये जो बटाई प्रणाली होती है <clears throat> ये तीन प्रकार की होती है, तीन प्रकार की बटाई प्रणाली होती है, तीन प्रकार की। नंबर एक होती है खेत बटाई। खेत बटाई, खेत बटाई का यानी फसल, पकी हुई जो फसल है, फसल को बांट लेना, बांट लेना, ये किसान के ऊपर डिपेंड करता था। यानी सपोज that wheat, गेहूं को उगाया है, फसल पक गई है, यानी तुम अपना 1/3 हिस्सा काट लो, हम अपना काट लेंगे। एक होता है दूसरा लंक बटाई, लंक बटाई। ये जो लंक बटाई होता है, है ना, यानी यहाँ फसल को काट लिया गया है, को काट लिया, काट लिया, इसके बाद बंटवारा होता है, यानी तुम अपना हिस्सा ले जाओ, हम अपना ले जाएंगे, ठीक, यानी आफ्टर हार्वेस्टिंग। तीसरा होता है रास बटाई, रास बटाई, रास बटाई यानी आफ्टर थ्रेसिंग। आफ्टर थ्रेसिंग का मतलब होता है अनाज और भूसे को, अनाज व भूसा, भूसा जो है इसको अलग अलग कर दिया गया है, अलग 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 कर दिया गया। इसके बाद यानी तुम अपना हिस्सा ले जाओ और हम अपना हिस्सा ले जाएंगे। तो तीन प्रणाली है। एक जब्ती है, जब्ती में भूमि का मेजरमेंट होता है और जो मेजरमेंट हुआ, जितनी उत्पादन होगा उसका 1/3 लेना। कनकुत में भूमि का मापन तो हुआ है लेकिन उपज का अनुमान लगा लिया गया वैसे ही। रास बटाई, ओ सॉरी, जो बटाई प्रणाली है इसमें तीन है, खेत बटाई, रास बटाई और लंक बटाई। बच्चों इस राजस्व व्यवस्था में देखिए, अब मैं लेकर चलता हूं यहां पर आईने देहशाला व्यवस्था, आईने दहशाला व्यवस्था, दहशाला व्यवस्था। कई बार आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लेता है आईने दहशाला व्यवस्था का संबंध किससे है, तो ये अकबर की राजस्व व्यवस्था से है। देखिए आईने दहशाला व्यवस्था, इसे हम टोडरमल बंदोबस्त भी कहते हैं, टोडरमल बंदोबस्त भी कहते हैं, बंदोबस्त, बंदोबस्त। यानी देखिए एक टोडरमल होते थे, ये शेरशाह सूरी के राजस्व व्यवस्था में भी रहे हैं और टोडरमल ने एक कॉन्सेप्ट दिया तो इसे टोडरमल बंदोबस्त भी कहते हैं। बच्चों मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, अकबर की महानता में सूरी का बहुत बड़ा योगदान रहा है। देखिए, शेर शाह सूरी के लिए कहावत भी आती है कि वो धूल में खिला फूल था। धूल में, रेगिस्तान में कभी फूल नहीं खिलता, लेकिन वो खुला है, खिला है वो। <clears throat> Suri महान होता, लेकिन सूरी ने मात्र 5 वर्ष शासन किया है और उन 5 वर्षों में लगातार युद्धरत रहा। उसने कुछ स्टार्टिंग की है, उसने कुछ काम किए हैं, लेकिन उन कामों में कुछ कमी रह गई। कमी इसलिए रह गई चूंकि समय कम था, अभी उसके एक्सपेरिमेंट मत चल रहे थे। यदि वो कुछ दिन और जीवित होता तो उन कमियों को दूर करके महान बनने का श्रेय ले लेता। ठीक, चलो, तो अकबर की राजस्व व्यवस्था, देखिए, सॉरी, आईने दहसाला व्यवस्था। तो देखिए, एक नाम आता है अबुल फजल। ये जो अबुल फजल है, फजल अपनी पुस्तक आईने अकबरी में कहता है, जो आईने अकबरी है। स्टूडेंट्स, अबुल फजल ने अकबरनामा लिखी थी और अकबरनामा के थर्ड वॉल्यूम को आईने अकबरी कहते हैं। आईने अकबरी में कहता है कि बादशाह ने अपने शासन के 15 से 24 वर्ष, यानी 1571 से लेकर के 1580 तक के आंकड़े एकत्र किए थे, तक के आंकड़े एकत्र किए, आंकड़े एकत्र कर रहा है, एकत्र। अब बताइए, 1556 में बादशाह गद्दी पर बैठा है, यानी 15 से 24, यदि मैं 15 जोड़ता हूं तो 1571, यहां भी मुझे 15 24 जोड़ना है, यहां पर मुझे 24 जोड़ना है, तो यानी 1580। तो देखिए 1571 से 1580 तक के जो 10 वर्ष हैं उनको यहाँ पर आधार बनाया गया है। तो आईनी दहसाला व्यवस्था में क्या होता है, जैसे मैंने आपको डिस्कस किया था कि बादशाह ने खालसा भूमि को या खालसा भूमि पर 182 करोड़ी नियुक्त की। अब करोड़ी <coughs> के पास इतना क्षेत्र होता था कि वहां से राज्य को 1 करोड़ टंका आय प्राप्त होती थी, 1 करोड़ टंका। तो उस करोड़ी का काम क्या था? अपने क्षेत्र की सीमाएं निर्धारित करना है, वहां से टैक्स कलेक्ट करना है, जो टैक्स प्राप्त हुआ है, क्या फसलों के भाव थे, उसकी डिटेल रखनी है। तो 1580 तक बादशाह के पास पर्याप्त आंकड़े एकत्र हो गए। तो <clears throat> आईनी दहसाला व्यवस्था में क्या करेगा वो, तो जैसे 1571, 2 3 4 5, तो 1580 तक के आंकड़े एकत्र हो गए। सपोज that students, यहाँ पर भाव 95 था, यहाँ 96 है, यहाँ 94 है, यहाँ 92 है, यहाँ 97 है, यहाँ 99 है, यहाँ 95 है, ये 96 है और ये 100 है और ये 101।
तो हर साल बादशाह भाव तय करता था, जैसे डाटा मैंने दिए, लेकिन आईनी दहशाला व्यवस्था में क्या कर रहा है वो, अब उसे 1581 का भाव चाहिए, तो इन 10 वर्षों के जो भाव हैं वो इनका एवरेज निकालेगा और उसे 10 से डिवाइड करेगा, एवरेज निकाल के 10 से। और मान लीजिए वो 102 है तो 1581 का जो भाव होगा वो 102 का होगा। अब उसे 1582 का चाहिए, तो वो क्या कर रहा है, ऊपर वाले को हटा दे रहा है और जो रिसेंटली करंट का है इसे जोड़ दे रहा है और यहाँ 101 आ रहा है। अब उसे 1583 का भाव चाहिए, तो उसने अब इस वाले को हटा दिया और इस वाले को जोड़ दिया, तो वो अब इसका भाव हुआ। तो इस तरीके से ये आईनी दहशाला व्यवस्था थी। अब इसका बेनिफिट ये होता था, किसानों को भी पता रहता था कि इस बार क्या भाव रहेगा, और राज्य को भी पता रहता था कि ये भाव रहेगा तो मेरी इनकम कितनी होगी। देखिए कमाल की बात बताता हूं मैं आपको। CACP, commission of agriculture cost and price, ये क्या करता है, ये MSP तय करता है, फसलों के भाव तय करता है। लेकिन कुछ फसलें ऐसी होती हैं जैसे गन्ना है, आपने देखा भी होगा किसान आधा गन्ना डाल देते हैं और पता ही नहीं लगता कि भाव क्या होगा। लेकिन अकबर का कॉन्सेप्ट उस समय ऐसा था कि यहाँ किसान और राज्य दोनों को पता होता था कि भाव क्या रहेगा। तो स्टूडेंट्स, ये टॉपिक छोटा सा मैंने डेमोन्स्ट्रेशन के रूप में लिया है, अभी मैं भी <clears throat> fluency में नहीं आया हूँ, ठीक। 25 से आपकी क्लास होगी और ध्यान रखना हर टॉपिक के बाद टॉपिक होते जाएंगे और हर टॉपिक के बाद उस टॉपिक से कितने क्वेश्चन बनते हैं वो भी आपके साथ डिस्कस होंगे, ठीक। तो ओके, thank you.